इस वीडियो में हम बात करेंगे 2022 की फिल्म Caravaggio's Shadow के बारे में, जो कहानी है माइकल एंजेलो मेरिसी यानी कि caravaggio नाम के एक इटालियन पेंटर की, जिस पर खून का इल्जाम था और 1609 में वो रोम से फरार होकर नेपल्स आया, जहां कोलोना परिवार की मदद से वो अपनी सजा टालने की कोशिश करने लगा। माइकल को रोम में मौत की सजा सुनाई जाने वाली थी, पर उस सजा से बचकर नेपल्स आने के बावजूद उसकी जान को खतरा था। माइकल का गुनाह सिर्फ कत्ल नहीं था, असल में चर्च के पोप पॉल को ये पता चला कि अपनी पेंटिंग के लिए माइकल ने एक प्रोस्टिट्यूट को अपना मॉडल बनाया था और ये चर्च की नीति के खिलाफ था। पॉल का कहना था कि नेपल्स का रईस कोलोना खानदान ये चाहता है कि माइकल को कत्ल की सजा ना मिले, पर अब इस सजा का फैसला जांच पड़ताल के बाद होगा। पॉल ने शैडो नाम के एक आदमी को इस काम के लिए नेपल्स भेजा और जल्द ही जांच शुरू हुई। शैडो माइकल की जिंदगी और उसके काम के बारे में सब कुछ पता करके उस आदमी के भाई से मिला जिसका माइकल ने कत्ल किया था। रानुचियो नाम के उस आदमी के कत्ल के बाद उसके भाई ने माइकल को मारने की कोशिश की थी और उसकी इस हरकत की वजह से नेपल्स उनके खिलाफ हो सकता है। उसे शांत रहने के लिए कहकर शैडो कॉन्स्टेंस कोलोना के पास गया, जिसके पास माइकल छुपने आया था। कॉन्स्टेंस ने बताया कि माइकल ने अपनी जान बचाने के लिए खून किया था, इसलिए उसने उसकी मदद की। माइकल के माता-पिता कोलोना परिवार के लिए काम करते थे, इसलिए वो बचपन से उस परिवार को जानता था। पर शैडो का मानना था कि उससे कोई बात छुपाई जा रही है और ये राज शायद कॉन्स्टेंस का बेटा फब्रीजियो जानता था। कॉन्स्टेंस ने बताया कि 1592 में जब यूरोप में प्लेग फैला था, तब हॉस्पिटल में माइकल ने एक औरत को जख्मी हालत में देखा। वो औरत एक प्रोस्टिट्यूट थी जिसे सेना के लोगों ने सजा दी थी। वो उस औरत के जख्मों से अपनी नजर नहीं हटा पाया और उस रात के बाद वो हर रोज उस हॉस्पिटल में आने जाने लगा। वो हॉस्पिटल कई गरीब लोगों का घर बन गया था और फिलिपो नाम का पादरी उन सबको खाना दिया करता था। फिलिपो को पता चला कि माइकल एक रईस आदमी के लिए पेंटिंग का काम करता है, पर उसे उस काम के पैसे नहीं मिलते। माइकल वहां मौजूद मरीजों के दर्द को समझता था और उनकी कहानी वो अपने कैनवास पर उतारना चाहता था। उसका मानना था कि ये सारी कहानियां चर्च में पेंटिंग्स के रूप में भेजी जानी चाहिए और ये सुनकर फिलिपो हैरान हो गया। माइकल ने फैसला किया कि वो आजादी से पेंटिंग करेगा, पर यह बात उसके मालिक को अच्छी नहीं लगी और उसने माइकल को बंदी बना लिया। कॉन्स्टेंस ने शैडो को बताया कि उस वक्त वो माइकल की मदद करना चाहती थी, इसलिए वो उसे रिहा करवा के अपने महल में ले आई। पर सच ये भी था कि वो माइकल के करीब आना चाहती थी। कॉन्स्टेंस के बाद शैडो ने उस आदमी से पूछताछ शुरू की जो दो महीने पहले माइकल से मिला था। ओनोरियो नाम के उस आदमी से पूछने पर उसे पता चला कि माइकल कुछ भद्दी पार्टीज का हिस्सा हुआ करता था और ऐसी ही एक पार्टी में उसकी मुलाकात रनुचियो से हुई। उसे एना नाम की वो प्रोस्टिट्यूट भी नजर आई जिसने उसे हॉस्पिटल में देखा था और उस पार्टी में उसका ध्यान फिर से एना के जख्मों पर चला गया। एना असल में रनुचियो के साथ आई थी, पर माइकल उसे अपने साथ ले गया और तब उसने एना को एक मॉडल बनाकर एक पेंटिंग बनाई, जिसके बाद थककर एना बैठे-बैठे ही सो गई। ये सुनने के बाद शैडो उस चर्च में गया जहां माइकल की पेंटिंग्स रखी गई है और उस चर्च के पादरी फ्रांचेस्को ने बताया कि वो माइकल को बेगुनाह मानता है।
क्योंकि ऐसी पेंटिंग्स सिर्फ वो इंसान बना सकता है जिसे जिंदगी में सिर्फ तकलीफें मिली हो। फ्रांचेस्को डेल मोंटे नाम के उस पादरी की मुलाकात जब माइकल से हुई थी तो उन्होंने उसकी पेंटिंग्स की तारीफ की थी, पर जब उन्हें पता चला कि एक संत की पेंटिंग बनाने के लिए उसे एक प्रोस्टिट्यूट से इंस्पिरेशन मिली तो वो हैरान हो गए। माइकल का मानना था कि एना जैसी लड़कियां जिस दर्द से गुजरती है वो दर्द उन्हें पवित्र बनाता है। डेल मोंटे ने माइकल से वादा किया कि वो उसे एक स्टूडियो देगा अगर माइकल उसके लिए पेंटिंग्स बनाए। माइकल ने स्टूडियो के साथ साथ एक तलवार भी मांगी और डेल मोंटे के लिए काम करने के लिए राजी हो गया। आठ साल गुजरे और एक दिन माइकल का सामना जियोवानी नाम के एक पेंटर से हुआ जो माइकल के काम को बुरा भला कहने लगा। इस बात का फायदा उठाकर रानूचियो ने फिर से उससे बहस शुरू कर दी और धीरे धीरे रानूचियो और माइकल के बीच की कड़वाहट बढ़ने लगी। माइकल को रानूचियो पसंद नहीं था क्योंकि वो औरतों को पीटता था और रानूचियो को माइकल पसंद नहीं क्योंकि उसने एना को उससे दूर कर दिया था। इसी बात को लेकर उन दोनों के बीच मुकाबला भी हुआ और जीतने के बावजूद माइकल को ही सजा काटनी पड़ी। जेल में उसे जॉर्दानो ब्रूनो नाम का एक मशहूर फिलोसोफर मिला जिसे मौत की सजा सिर्फ इसलिए दी गई थी क्योंकि वो कैथोलिक समाज और उनकी सोच के खिलाफ था। सिर्फ माइकल जानता था कि ब्रूनो को मौत से डर लगता है और ये सच जानने के अगले ही दिन ब्रूनो की आवाज हमेशा के लिए दबा दी गई। इस किस्से को सुनने के बाद शैडो ने जियोवानी से पूछताछ शुरू की जो माइकल से नफरत करता था क्योंकि उसने जियोवानी की एक ऐसी भद्दी पेंटिंग बनाई थी जिसने जियोवानी को बेइज्जत किया था। उसी के जवाब में जियोवानी ने एक पेंटिंग बनाई जिसमें उसने माइकल की तस्वीर भी बनाई। शैडो उस पेंटिंग को देखना चाहता था और पेंटिंग देखने पर उसे पता चला कि जियोवानी माइकल को एक पिशाच मानता है। एक तरफ शैडो माइकल की सोच के बारे में और जानने की कोशिश कर रहा था तो दूसरी तरफ माइकल का असिस्टेंट चेको उसकी देखभाल कर रहा था। आगे की जांच पड़ताल में ये बात सामने आई कि कॉन्स्टेंस का माइकल के साथ अफेयर था और फिर शैडो की मुलाकात एक गरीब बैप्टिस्ट से हुई जो माइकल के लिए एक पेंटिंग में मॉडल बना था। उस बैप्टिस्ट की मदद से शैडो को लीना नाम की एक प्रोस्टिट्यूट के बारे में पता चला जो अपने बच्चे को बचाने की कोशिश कर रही थी। माइकल लीना को पसंद करने लगा था और उसे अपनी पेंटिंग के लिए मॉडल बनाना चाहता था। शैडो ने जब लीना से पूछताछ की तो उसने बताया कि माइकल और वो कुछ वक्त के लिए एक दूसरे से प्यार करने लगे थे। लीना उसके साथ खुश थी, पर कुछ दिनों बाद उसकी एक रईस आदमी से शादी होने वाली थी। जब उनके रिश्ते की बात बाहर आई तो लीना को बहुत पीटा गया और उसकी हालत देखकर माइकल अपने गुस्से पर काबू नहीं रख पाया। उसने उसी रात उस आदमी को बुरी तरह पीटकर उसे धमकाया, जिसके बाद उसे शहर छोड़ना पड़ा। शैडो उन लोगों के नाम जानना चाहता था जिनके साथ माइकल के अफेयर्स थे और उनमें से एक नाम शिपियोने का था जो पोप का भतीजा है। शैडो लीना को एक प्रोस्टिट्यूट कहकर शर्मिंदा करने लगा, पर इसके जवाब में लीना ने कहा कि माइकल ने उसे अपनी पेंटिंग में मैडोना बनाया था जिन्हें भगवान की मां कहा जाता है, इसलिए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता।
शैडो माइकल की अगली मॉडल आर्टेमिसिया से मिला, जो उसके दूसरे मॉडल्स की तरह खुद भी माइकल से प्यार करने लगी थी। शैडो का मानना था कि माइकल कभी भगवान और चर्च की इज्जत नहीं करता था, पर आर्टेमिसिया ने कह दिया कि उसने कभी चर्च की बुराई नहीं की है। वो सिर्फ अपने पेंटिंग्स के जरिए दुनिया की सच्चाई दिखाना चाहता था और पेंटिंग्स के लिए आम लोगों को मॉडल बनाया करता था। उन मॉडल्स में से कई लोग ऐसे थे जो चोर या प्रोस्टिट्यूट्स हुआ करते थे और चर्च को ये भगवान और बाइबल की बेइज्जती लगी। चर्च की सुनवाई के बाद माइकल की जिंदगी खराब होने लगी और रानूचियो भी अपने भाइयों के साथ मिलकर उसे मारने की कोशिश करने लगा। जान बचाने के लिए माइकल को शिपियोने के पास जाना पड़ा, पर वो उन लोगों की तकलीफ भूल नहीं पाया जिनके साथ वो रह रहा था। उसे एक दिन पता चला कि एना अपने बच्चे को खोने की वजह से अपना दिमागी संतुलन खो बैठी है। वो इस बात से पहले ही परेशान था और फिर एक दिन उसे पता चला कि नदी में कूदकर एना ने अपनी जान दे दी है। किसी तरह उसकी लाश ढूंढकर माइकल उसे अपने स्टूडियो में लाया और उसने मौत की सच्चाई के बारे में एक पेंटिंग बनाई जिसे देखकर हर कोई हैरान हो गया। उस दिन तक लोगों ने मौत को एक अलग नजरिए से देखा था, जहां लाश के आसपास सिर्फ फरिश्ते होते हैं। पहली बार किसी ने मौत की सच्चाई दिखाई थी, पर चर्च इस कड़वी सच्चाई को अपनाने के लिए तैयार नहीं था और पोप पॉल ने उस पेंटिंग को जलाने का आदेश दे दिया। रानूचियो फिर से एना और माइकल के बारे में भद्दी बातें करने लगा और उसकी माइकल से फिर से लड़ाई हो गई। माइकल सिर्फ अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा था, पर उस लड़ाई में उसके हाथों रानूचियो मारा गया। उस दिन कॉन्स्टेंस ने अपने बेटे की मदद से माइकल को रोम से दूर माल्टा में भेज दिया, जहां का राजा चाहता था कि माइकल उसके लिए एक पेंटिंग बनाए और पेंटिंग के बदले माइकल को एक शूरवीर घोषित कर दिया गया। ऐसा होने पर उसकी मौत की सजा टल गई, पर एक साल बाद वो फिर से अपने पुराने रास्ते पर चलने लगा। रोम की तरह अब माल्टा में भी लोग उसके खिलाफ हो गए, पर उसे बचाने का काम कॉन्स्टेंस ने फिर से किया। शैडो ने बताया कि कॉन्स्टेंस के परिवार की वजह से पोप माइकल के गुनाह माफ करने वाले थे और ये सुनकर खुशी खुशी कॉन्स्टेंस नेपल्स चली गई, जहां उसने माइकल को अपने महल में छुपा कर रखा था। मगर वो ये नहीं जानती थी कि उसके पीठ पीछे शैडो उसके बेटे फब्रीजियो से मिल रहा था। फब्रीजियो ने अतीत में कई गलतियां की थी और उन गलतियों का इस्तेमाल करके वो फब्रीजियो से कहने लगा कि उसे माइकल को शैडो के पास लाना होगा। अंत में जांच पड़ताल पूरी करके शैडो ने एक रिपोर्ट बनाई और पोप को सौंप दी। फब्रीजियो ने शैडो के प्लान के मुताबिक माइकल को बताया कि उसकी सजा माफ कर दी गई है और उसने माइकल को रोम भेजने की तैयारी शुरू कर दी। माइकल सोचने लगा कि फब्रीजियो की वजह से उसकी जान बच गई है। वो अपने असिस्टेंट को अलविदा कहकर उस किले की ओर बढ़ा जहां उसे फब्रीजियो ने जाने के लिए कहा था और शैडो वही उसका इंतजार करता रहा। महीनों तक माइकल के बारे में पढ़ने और जानने के बाद आखिरकार शैडो समझ गया कि माइकल कैसा इंसान है। वो उसके काम और टैलेंट की तारीफ करने लगा और उसने बताया कि फब्रीजियो ने जो डॉक्यूमेंट उसे दिया था वो फर्जी है। शैडो ने कहा कि दुनिया दो हिस्सों में बटी है, जहां एक हिस्सा भगवान की तरफ है और दूसरा तबाही की तरफ, और माइकल तबाही की तरफ है।
माइकल ने कह दिया कि दूसरों की तरह शैडो की आंखों पर भी धर्म की पट्टी बंधी है, जिसकी वजह से वो सच्ची दुनिया को देख नहीं पा रहा और इसलिए उसे इस बात से तकलीफ है कि आम लोगों को भगवान का दर्जा दिया जा रहा है। माइकल अपनी बनाई पेंटिंग्स डेल मोंटे को देना चाहता था, पर उसे रोककर शैडो वो पेंटिंग्स अपने साथ ले आया और माइकल के रोम पहुंचने से पहले ही उसे मरवा दिया, क्योंकि अगर रोम के लोगों के सामने उसे मारा गया तो माइकल एक शहीद कहलाएगा। और इसी तरह माइकल की कहानी का अंत हुआ। Thank you for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और इस वीडियो पर कमेंट जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।